स्वास्थ और सौंदरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाली वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंदरी में आपका एक वर फिर से स्वागत हैं आज हम इस वीडियो में बात करेंगे चहरे पर चावल का आटा यानि राइस फ्लोर लगाने के कुछ पहतरिन फायदों के बारे में चावल का आटा सेहत के साथ साथ इसकिन के लिए भी काफी फायदमन माना जा आटा चहरे पर लगाने से चहरे के डलनीस दूर होती हैं चहरे के दाग धबे गाइब होने लगते हैं साथी चहरा चमकदार बनता हैं चावल का आटा एंटी आउक्सिडेंट्स विटामिन्स और फोलिक एसेड़ जैसे तत्तों से भरपूर होता हैं जो स्किन की कई समस्या को दूर करने में मदद करता है चावल के आटे की प्रयोग से इसकिन की ब्लड सर्कुलेशन में सुधार होता है जिससे इसकिन की चमक पढ़ती है चहरे पर चावल का आटा लगाने के कई सारे फायदे हैं जिन में से कुछ बहतरिन फायदो को हम इस वीडियो में बताने जा र होते हैं जो स्किन वाइटनिंग एजेंट का काम करते हैं तो यदि आप ग्लोइंग स्किन की चाहत रखती हैं तो चावल के आटे को अपने स्किन के रुटिन में ज़रूर शामिल करें चावल का आटा नैचरल ब्यूटी इंग्रिडियंट से या सभी स्किन टाइब के प्रिया में चावल के आटे को अपने चहरे पर लगाने से चहरे पर प्राक्रितिक निखाडाने लगता है। चावल का आटा एक बहतरिन क्लिंजर का काम करता है। या स्कीन के उपड़ी सता पर जमिगंगी को साफ करता है। जिससे तोचा साफ, निखरी, वजवा नज़र आने लगती है। चावल के आटे को फेस पाउडर की तौर पर भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है। इसमें मौजूद तत्व चहरे के एक्स्टर ओयल को सोख लेते हैं, जिससे स्कीन ओयली नहीं दिखती है। चावल के आटे में टोनिंग प्रोपर्टिस पाय जाता है, जो सकीन को टाइट और टोन करने में मदद करता है। चावल का आटा एंटी एजिंग प्रोपर्टिस से भरपूर होता है। नियमित इसे अपने चहरे पर लगाने से चहरे पर बढ़ते उम्र के लक्षन दिखाई नहीं देते हैं। चावल के आटे के इस्तेमाल से स्कीन के बलड सरुकलेशन में सुधार होता है, जिससे स्कीन की चमक पढ़ती है। तो फिर आज आपने इस वीडियो में चहरे पर चावल का आटा यानी राइस फ्लोर लगाने के कुछ बहतर इन फायतों के बारे में जानो। आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवश्य ही पसंद आया होगा। हमारे नए नैस्वास थी और जांदरी संबंधी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारे वीडियो पसंद आई हूँ तो इसे लाइप और शेर जरूर करे ताकि इसी तरह हम नए नही जानकारियां आप दो पहुचाते रहें। तर नवाद